अगर आप UPSC के त्यारी करते हैं, तो आपको पूरा बुक पढ़ना पड़ता है, तो मैंने UPSC के त्यारी को ही आगे एक्स्टेंड करके तब भी PSC के लिए त्यारी की थी, तो यह यह कि हमें और अच्छे से पढ़ना है, और सोर्सेज लिमिटेड रखका बहुत बार उसको पोस्टिंग है, और इंग्लिश मीडियम के चात्रों के लिए UPSC का हब कहा जाता है, और हमारे सामने है कुमार बुक चेंटर, हापे अभी आए हुए हैं सुधीर कुमार सर, जो कि 66 BPSC के टॉपर हैं, और टूशन पढ़ाते थे वो, और फर्स्ट अटेम्ट में ही उन्हो और पहली बार में ही उन्होंने यह सपलता प्राप्त की थी, और उनका PTV क्वैलिफाई है, UPSC का तो अंदर चलेंगे, और उनसे जानने की कोशिच करेंगे, कि खिर वो क्या पढ़ते थे, किस तरीके से नोने अपनी रड़नीती बनाई थी, और यह दुकान दोस्तों काफ मैं आधो की का है, तो सोचे सर से मिलते जाए, के भी संदो का थेर से नहीं का बुक है तो सोचे की मिलते जाए, कि ऊदर बांदर निकल सकते हैं इधर से, मैं एक बांदर आता हूं, फिर अराम से बिल्कुल बात कर पाएंगे, क्योंकि दोस्तों, यह तॉपर्स है वोड़ा कम मिलते हैं फिर क्योंकि लोगों को टाइम नहीं मिल पाता है विजी हो जाते हैं और मुझे मिली गया रात के समय और मैं दुकान के अंदर ही आ गया हूँ और मैं सर से जानने की कोशिश करूँगा सुदीर सर यह दरना चाहूंगा आपने वी टैक्ट भी किया था कानपुड से और आप टूशन भी साइद पढ़ाते थे मैथ आपको ऑफनल सा अरे पहले ही परियास में भी पीची 66 में आप टॉपर मन गए क्या उसके पीछे की रड़नीती क्या थी वह बताईए एक रड़न इसमें नहीं होती नहीं होती तो मैंने बहुत ज्यादा फोकस अपने पर किया था और उसमें इतना बूश्ट हो गया कि बाकी सब्जेक्ट जो जी एस होते वह बाकी लोग मैनेज नहीं कर पाए तो वह एक बेनिफिट मिला बट एस सच और मैने वीक पॉइंट भी मैने बत क्या पने और क्या ना पने आप कहां से पढ़ते थे क्या पढ़ते थे क्या स्लेक्ट किया था आप में नहीं सिर्फ एक ही स्टेडी मेटरियल लेना चाहिए और उसी को बार बार रिवाइस करना चाहिए आपने कुन सा पढ़ा था मैने तो जैसे कि बुक्स होती है वह जेन वधी थी उसमें क्या खहता कि एक पॉंइंट पॉंइंटर रहता है और उसमें उसका बहुत जबारे भी लिए लिक Honor मुझे लगता है कि एसा मैं ऊल worn लैनृ भूल जाता हूं वाकी इसमें क्तार मैं भूल जाता हूं कि ईसमें क्या को भूल जाता हूँ अगर किसी कारण से तो मुझे याद रहे कि अच्छा ये गाजिया वर टूथ है पर दिस ऐसा कुछ कनेक्ट कर रहा है उससे मैं फिर याद कर रिलेट कर पाता हूँ चीजों को तो अगर मैं भूल भी गया हूँ तो इसके बारे में जो रिलेट है रिलेट क पाता है तो आप उसमें लॉजिकल गिस्वरक नहीं कर सकते हैं इसके लोजिकल गेस्वरक कर सकते हैं वहाँ ऑफसे ये इन्फिरमेशन है तो यह इसमें बहुत बेटर है तो कैसा लग रहा है आज आपकी दुकान पर शी सिक्टीविक्स के वह भी हैं आपकी भी किताव हिर पढ़ेंगे और दुकान पे ही आज कैसा फिल हो रहे हैं बच्छों के अच्छा से गाइडन्स करेंगे जो परहें उसे बताएंगे तर मैं आप से जाना चाहूंगा नए स्टुडेंट को आप क्या कहना चाहेंगे जैसे अभी कोई भी पैसी की तियारी कर रहे हैं उनको आप क्या क्याना चाहेंगे खास करके बिहार के स्टुएंट को बढ़ चड के तयारी करते हैं और आपने कभी सोचा था कि मैं पहली बार में टॉपर बन जाओंगा इस सोचा तो नहीं था और किसी को पता भी नहीं होता बट अभी जैसे आप देख रहें कि इतना कॉम्टिशन चला गया है तो यह है कि हमें और अच्छे से पढ़ना है और सोर्सेज लिमिटेड रखकर बहुत बार उसको रिवाइस करना जितने बार मैक्सिम रिवाइस करते हैं उतना बेटर होगा और दूसरा यह है कि आप ऑप्सिनल पर थोड़ा कमांड ज्यादा बेटर करें क्यों स्कोरिंग होती है वह एवरेज रहती है तो आप अच्छा करते हैं और जो डिया नहीं करते हैं उनके लिए कि डिया वह जरूर करें क्योंकि वह ऐसा सेक्षन है जिसमें आप नॉर्मल लोगों से बहुत आगे निकल सकते हैं जो बहुत लोग छोड़ देते तो उसको ना च किया था बट लोगडाउन और कोरोना की चक्र में बंद हो गया तो फिर मैंने त्यारी सुरू कर दी मैथ आपका उप्शनल सा मैथ से कभी डर नहीं लगता था क्योंकि यह साइद एक ऐसा सब्यक्ट होता है जो प्रैक्टिस बहुत मांगता है एज़ा है कि जब आई-टी सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर हम अच्छी मैनत करें तो हमारी तरफ से आपके लिए सारी सुपकामना है लाश्ट में मैं और चीज़े आना चाहूँगा के भी सीजों नैनो है क्या यह स्टूडेंट की कुछ मदद कर पाता है कुछ हैल्प कर पाता है यहां से स्टूडे कि प्रिवियस के साथ आप यह देखिए जैसे एक अच्छी बात है कि यह जब रिपीटेटिव कोश्चन है तो हर बार अलग अलग तरीके से एंसर दिया गया है तो मैं क्या करता हूं कि हर एक एक कोश्चन उठाया उसका मैंने चेक कि यहां पे भी है अलग में भी कहीं पे करते थी यह मुझे लगता है अब ही इंग्लिस में नहीं आई है संप दो यह प्रेक्व करेगा ऐस्यूक के लिए तो यह वहां पे वहाँ करेगा अगर आप UPSC के तियारी करते हैं, तो आपको पूरा बुक पढ़ना पड़ता है, तो मैंने UPSC के तियारी को ही आगे एक्स्टेंड करके तब भी PSC के लिए तियारी की थी, अच्छे सर आपने UPSC का प्रेलिम्स क्वालिफाई किया है, वो कैसे किया, उसके लिए भी इसके क कुछ किताबे बड़ी दिया नहीं, यूपी PSC के लिए तो मतलब जैसे पहली बार जब हुआ था, तो मेरा नहीं हो पाया था, तो फिर दूसरी बार मैंने जो जो मेरे सब्सक्राइब हो गया, इकनॉमिक्स हो गया, हिस्ट्री हो गया, इसके लिए NCRT बहुत मच्ट है, यह जानना चाहूँगा सर, बिहार की जो छातर होते हैं, इतना जुनून जोस कहां से आता है, इतना जोस जुनून कहां से आता है आप लोगों के इंतर, इसके दो तिन का सब्सक्राइब करने के लिए, हम लोग ठक जाते हैं, लेकिन वो करते रहते हैं, तो वो तो जुरून बहुत बिहार में स्टेमिना बहुत जादा है, और दूसरी है कि थोड़ा सा हमारे आप बोल सकते हैं कि जो बिजनेस लाइन हो उतना डेवलप नहीं हुआ, तो उसके का अब जमीन से जुड़े इंसान चेंज नहीं होते हैं, तो अभी तो है कि देखते हैं, बिहार के लिए कुछ कर सकते हैं, अगर मौका मिलता तो करेंगे, और अगे यूपीसी के तैयारी चल लगी है, वो देखते हैं, अगर वो हो जाय तो और अच्छी बात है, जादत दुकान पहले पटना में थी, अभी दिल्ली में होना है, जोस्तों ये दुकान बहुत बड़ी है, आप देखेंगे तो इस पर यूपीसी का स्टडी माटरियल जो है, वो भी मिलता है, और किताबे भी यह पूरी भरी बड़ी है, और यहां पर बहुत सार एक्टुएंट अ यह इचाहिए, यह बाँ मुझे धिया निकलते है, यह बताएँ आप कुणसी किताब ही बड़ते थे, आपने भी मैंश वगरा लिखाए, जुबार निट्रểu जहां है? यहां बहुत सरी किताबें हम आपको आगे एक वर दिखाते हैं कि इधर सही में निकलता हूँ दिखाएंगे यहां और भी बहुत सरी किताबें जैसे कि आप देखेंगे जर्नलिक श्टिडिजिस की इसकी के लिए सब से बेश्ट है इसको हमने बार बार पड़ा भी था और लगभग कोशन इसी से आये थे और एंसी आडी बस है राम बार अपना जानना चाहूंगा जैसे कि ऑनलाइन यहां से बहुत सारे स्टुएंट मंगाना चाहेंगे तो क्या आप कूरियर बगरा भी करत देता हूँ आप यहां से मंगा सकते मैं एड्रस डाल दूगा और इस्क्रीन पर यहां के नमबर भी डाल दूगा तो जो यहां के ओनर है आप उनसे डारेक्ट बात करके अपनी किताब में या नोट्स मंगा सकते हैं और यह आप देखेंगे तो यहां पर लिखा है कुमार लुक चेंटर के वीशी ऑल इंडिया कूरियर फैसिल्टीज ठीक है यह इनके कॉंटेक्ट नमबर हैं बाकी का हम डाल देंगे एक बार दुकान दिखाता हूं कि कितनी बड़ी है दोस्तों यहां पर लगबग यूपी एस्टी बैंक बीपी एस्टी जितने भी कॉंपीटि युद पर दुकान दाएं लकिन इतनी जैना बड़ी जैना और यहां पर यहां को हैं यहांपिदर फिर भीच और नाटक रिभात की खुळी है और कोची स्टुडेंट हैं उनसे भी बात करेंगे कि इधर जोस्तों आज हम ओल्ड राजंदरनगर में थे अगर आप कुछ भी UPSC से related, UPSC से related, UPSC से related, कुछ भी study material यहां से मंगाना चाहते हैं, तो मंगा सकते हैं, नंबर हमने इस्क्रीन पर लगा दिये हैं आप डिरेक्ट बात कर सकते हैं यहां के और ते कुछ दोस्त इधर भी है क्या नाम है अपका अलोग मैं पटना से इस दुकान से क्या खरीदने आयते भी आप अज मैं इस से मैं क्लास लिवन कि जोग्राफिक की बुक कर दें वाले ह कि आप एक बार दिखाईए बिहार समग्र पोल्ड राजंदर नगर में कप्षे हैं पोल्ड राजंदर नगर में नहीं रहता हूं पटेल नगर अभी यहां दुकान हम में दुकान पर बुक्स करने हैं कोचिंग मैंने बहुत पहले कर रुकिंग पैसी चल लिए फिर आपक को अपनी वीडियो में इतनी बड़ी दुकान दिखा रहे हैं इससे पहले तो हमने कई दुकान आपको दिखाई हैं जो कि छोटी छोटी थी और यहां पर बहुत सरी किताब हैं दोस्तों के बीशी नैमो की जनली स्टेडीज हैं और बिपीस के लिए बिहार समग्र यहां प किताब हैं और यह कुमार वोक्स सेंटर जो है के विशी नैनो उनके यहां पर नंबर हैं एड्रस हैं तो आप उनलाइन भी मगा सकते हैं यह वीडियो दोस्तों आपको कैसा लगा आप कमेंट वोक्स में जरूर लेखिए और अगर आपको ऐसा लगता है हम कुछ पूछना भूल गए हैं तो आप बताईए यह वीडियो देखने के लिए आपको बेहत सुक्रिया मिलते हैं आप से किसी और वीडियो में आप भी पढ़ते रही है आगे बढ़ते रही है जैहिंत